मुझे लगता है कि आप सभी को मालूम होगा कि लखीमपुर खीरी में जो घटना हुई है उसको लेकर देश भर में चर्चाएं चल रही हैं। सोशल मीडिया पर देख लीजिए आप लोग, फिर चाहे आप लोग न्यूज़ चैनलों पर देखिए, वही खबर बनी हुई है। और आप देखिए राजनीतिक मुद्दा भी बनता जा रहा है। कई नेताओं को अभी तक आपने देखा है कि गिरफ्तार भी कर लिया गया है इसमें। और इस घटना में आपने देखा है कुछ लोगों की मौत भी हुई है, कुछ लोग घायल भी हुए हैं। और इसमें आप देखिए एक राज्य मंत्री पर आरोप लगाया जा रहा है। अब देखिए इसकी न्यायिक जांच होगी, उसके बाद ही मालूम चलेगा कि क्या होता है, क्या जांच में निकलता है। लेकिन इस मामले के बारे में आपको एक सामान्य जानकारी दे देते हैं। देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है। और आप सभी लोगों को मुझे लगता है मालूम होगा कि 10 महीने से हमारे किसान दिल्ली बॉर्डरों पर आंदोलन कर रहे हैं। और आप देखिए जिन्होंने सर्दी हो, बरसात हो, गर्मी हो, सभी मौसम को झेलते हुए बहुत सारी प्रॉब्लमों को, समस्याओं को भी झेला है। आपने देखा है कि उन्हें आतंकवादी कहा गया, उन्हें माओवादी कहा गया, खालिस्तानी, पता नहीं कौन, मवाली, समझ रहे हैं आप लोग, हर तरह से आरोप मढ़े गए हैं। उसके बाद भी वो अपना शांतिपूर्वक आंदोलन करते रहे। मुझे नहीं लगता है कि 26 जनवरी की घटना को छोड़ दें तो अगर इतना लंबा कोई शांतिपूर्वक आंदोलन रहा हो। मैंने तो देखिए गांधी का भी आंदोलन पढ़ा है, असहयोग आंदोलन हो, भारत छोड़ो आंदोलन हो, आप समझ रहे हैं, तो उसमें भी आप देखेंगे कि उससे भी मुझे लगता है कि ये शांतिपूर्वक है। उसमें तो आपने देखा है कि छोटी छोटी घटनाएं कई हो चुकी थी, उसके बाद आप देखते थे कि गांधी आंदोलन को वापस ले लेते थे, लेकिन इसमें इस तरह की कोई घटना देखने को बड़ी नहीं देखने को मिली। हाँ, किसान अपने आप में कई आपने देखा है कि शहीद हो गए, 500-700 किसान उसमें शहीद भी हुए हैं, लेकिन उन्होंने दूसरे को किसी को मारा हो, मुझे ऐसा तो अभी तक नहीं सुनाई दिया है। तो इसको लेकर आपने देखा है कि उनकी बात जो भी रही है, और आप देखिए दोनों पक्ष हैं इसके। इन तीन कृषि कानूनों में आप देखिए फायदे भी हैं और नुकसान भी हैं, और फायदे तभी मिल सकते हैं जब इन्हें अच्छे से लागू कराया जा सके। और एक बात और बता देता हूं, मेरा भी ऐसा मानना है कि MSP पर, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर एक कानून तो आना चाहिए, क्योंकि आप देखते हैं कि सरकार मूल्य गेहूं का निर्धारण कर देती है कि 2000 रुपये क्विंटल, और अभी गांव में आप जाइए तो 1500-1000 रुपये में बिचौलिए खाते हैं, उसे लेते हैं। व्यापारियों की बात कर रहा हूं मैं। तो कम से कम एक मिनिमम प्राइस तो रखा जाना चाहिए उनकी फसल का। हम लोग आप देखते हैं कि कोई भी सामान खरीदते हैं तो उस पर आप देखते हैं प्राइस रखा जाता है। और आप देखिए हमारे देश के किसान की हालत क्या है, आए दिन आप सुनते रहते हैं सबसे ज़्यादा हमारे देश में किसान आत्महत्या करते हैं।
तो इसी को लेकर आप देख रहे हैं देश भर में आंदोलन भी चल रहा है और खासकर हरियाणा और पंजाब में तो आप देख रहे हैं कि नेताओं का काफी भारी विरोध भी किया जा रहा है। तो इसी तरह का एक विरोध उत्तर प्रदेश का एक जिला पड़ता है, देखिए यह है उत्तर प्रदेश आपका, यहाँ आप लोग देखेंगे लखीमपुर खीरी, देखिए आपको देखने को मिलेगा यह है लखीमपुर खीरी। तो यही क्या हुआ कि देखिए लखीमपुर खीरी में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी, और आपको शायद बता दूं ये वही अजय मिश्र ट्रेनी है, टेनी कह लीजिए, ट्रेनी कह लीजिए, जो आपको कहना हो, जिन्होंने हाल ही में कहा था कि आपने देखा होगा कि 2 मिनट में हम इन किसानों को सुधार देंगे। और आपने देखा होगा इन्हें किसान काला झंडा दिखा रहे थे, इनका विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, तो उन्हें एक किसानों को एक तरह से अंगूठा से, मतलब आप देखिए कि एक तरह से आप किसी को एक तरह से आप उसका मजाक उड़ाना नहीं कहते, तो उसी तरह का ये करते दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद क्या होता है कि एक घटना घटती है तो इनका नाम सामने उभर के आ रहा है। और के दौरे पर राज्य के डिप्टी सीएम यानी कि उत्तर प्रदेश के केशव प्रसाद मौर्य ने रिसीव करने के लिए गए हुए थे। और इस बीच आप देखेंगे उनके बेटे का नाम है आया है किनके, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टैनी के, इनका नाम है आशीष मिश्रा। और किसानों के बीच आप देखिए विवाद हो जाता है और आरोप ऐसा है कि मंत्री के बेटे ने किसानों पर गाड़ी चढ़ा दी और जिससे आप देखिए कई किसानों को रौंद भी दिया। इसमें आप देखिए उन्हें कई की तो आप देखेंगे वहीं डेथ हो जाती है, 2-3 की वहीं डेथ हो जाती है, कुछ आप देखेंगे हॉस्पिटल जाते हैं उसके बाद उनकी डेथ हो जाती है वहां। और इसमें आप देखेंगे तो आप किसानों में भी रोष फूटा, तो उन्होंने भी किसान जो सांसद के बेटे की गाड़ियों को आग लगा दी। और आप सभी जानते हैं कि जब इस तरह की घटना होती है तो इस तरह की घटनाएं भी लाजमी हो जाती हैं। उसके बाद आपने देखा है कि क्या प्रकरण बना, पूरे देश से बड़े बड़े जो आपके राजनेता कह लीजिए, अखिलेश यादव, मायावती, फिर चाहे प्रियंका गांधी, संजय सिंह, आप देखिए सभी ये जाने लगे कहाँ, लखीमपुर खीरी। और इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए पूरे लखीमपुर खीरी में धारा 144 लागू कर दी जाती है और यह राजनीतिक दलों के नेताओं के प्रवेश पर रोक लगा दी जाती है। और आपने देखा है कि महासचिव हैं बीएसपी के सतीश चंद्र मिश्रा, इनका भी आपने देखा है कि घर में ही हाउस अरेस्ट कर लिया जाता है, रोक दिया जाता है। और यहाँ आपने देखा है कि इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी जाती हैं, मीडिया को भी आगे जाने से रोक दिया जाता है, समझ रहे हैं। फिर आप देखिए इनकी अजय मिश्रा जो आप जानते हैं कि गृह मंत्री हैं आपके, राज्य गृह मंत्री की बात कर रहा हूं, तो इनकी भी सफाई आती है और इनका आरोप किसानों पर मढ़ देते हैं, किसानों पर, कि किसानों ने इस तरह की अराजक तत्व फैलाए हुए हैं और हमारे कार्यकर्ताओं को मारा हुआ है। समझ रहे हैं आप लोग, वही कि चोरी करना ऊपर से सीना चोरी करना हुआ, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे मंत्री आरोप किसानों पर लगा देते हैं और वो तो यहां तक कह देते हैं कि किसानों पर 302 का मुकदमा लगाइए। लेकिन आप सभी जानते हैं कि योगी ने उसके बाद इतना सारा बवाल हुआ और आप सोचिए कि 2022 में चुनाव भी है, कहाँ? उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव है। और आप देखिए कि सबसे ज्यादा अगर नुकसान इन्हें झेलना पड़ रहा है तो किसान आंदोलन का, और अगर ये हारते हैं वहां चुनाव तो एक फैक्टर किसान आंदोलन बड़ा होगा सबसे। तो इसी को लेकर आप देखिए कि उन्होंने आपके मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ साहब ने इस घटना पर दुख जताया और आप देखिए कि उन किसानों को कुछ मुआवजे की भी बात की हुई है, एक सरकारी नौकरी की भी बात की हुई है और एक उच्च स्तरीय जो जांच की भी आश्वासन दिया हुआ है और जो भी दोषी रहेंगे उन पर सख्त कार्रवाई करने की भी बात की हुई है। एक बार अभी हाल ही में मैं देख रहा था कि इसमें 45 लाख का मुआवजा, जो भी जिस भी व्यक्ति की डेथ हुई है उसके परिवार को 45 लाख का मुआवजा दिया जाएगा। और साथ में ही आपको बता दूं कि किस एक परिवार में एक सदस्य को सरकारी नौकरी की देने की बात की गई है। और साथ में ही आपको बता दूं कि एक रिटायर्ड जज की अध्यक्षता की एक कमेटी बनाई जाएगी, वही इसकी जांच करेगी, ठीक है। और अब देखिए जो होता है जांच होगी उसके बाद ही मालूम चलेगा क्या मामला है और क्या रहता है, कौन इसमें दोषी पाया जाता है, कौन क्या पाया जाता है। लेकिन फिलहाल आप देखिए जिसके परिवार का जो मेंबर चला गया है शायद उसे बेहतर इसका मतलब आकलन कर पाएगा या इस घटना को समझ पाएगा। वो कहते हैं ना कि दूसरे की समस्या हमें सिर्फ मजाक लग सकती है और जब वो समस्या हम पे खुद गुजरती है तब हमें मालूम चलता है। और पैसे अब देखिए जो भी है, जो भी अब इस पर ज़्यादा कुछ कह भी नहीं सकते हैं। और मेरा यही मानना है कि अब बीच का रास्ता निकाल लेना चाहिए, क्योंकि इस तरह के जब भी आंदोलन होते हैं देश की छवि को नुकसान पहुंचाते हैं। मैं किसी के विरोध में नहीं बोल रहा हूं, मैं इसलिए बोल रहा हूं जो आप कहते हैं आप सबसे बड़ा लोकतंत्र बनने की हुंकार भरते हैं, और आपको मालूम होना चाहिए कि जब दुनिया में ये छवि जाती है कि आपके सामने 10 महीने से आंदोलन चल रहा है, सरकार उनकी बात नहीं सुन रही है, तो आप देखेंगे कि लोकतंत्र पर प्रश्न चिन्ह भी खड़ा होता है। और इसीलिए आप लोग देख भी रहे होंगे जब भी इस तरह के कोई आपके सूचकांक इंडेक्स आ रहे हैं तो भारत में भारत की उसमें रैंकिंग गिर रही है, गिरावट देखी जा रही है।
समझ रहे हैं? और एक बात बता देता हूं आपको कि देखिए, इस तरह के जब भी आंदोलन हुए हैं उसका विपक्ष को हमेशा फायदा होता है और सत्ता पक्ष को नुकसान होता है। इसमें कोई दोहराई नहीं होनी चाहिए। कोई कितना भी कह ले कि सरकार को फर्क नहीं पड़ेगा, ऐसा होगा वैसा होगा, लेकिन फर्क पड़ेगा। हो सकता है कि अभी हाल में फर्क ना पड़ रहा हो, क्योंकि अभी हाल में कुछ ऐसा है भी नहीं है, लेकिन लंबा एक तरह से आप देखिए लंबे समय में फर्क इसमें दिखाई देगा। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आप लोगों ने इंदिरा गांधी का समय पढ़ा होगा, वो राष्ट्रीय आपातकाल लगा देती हैं, इमरजेंसी लगा देती हैं, बड़े बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर लेती हैं। उसके बाद आप देखिए जेपी आंदोलन की बात कर रहा हूं, तो जेपी आंदोलन ने आपने देखा है कि उसके बाद जो चुनाव होते हैं उसमें इंदिरा गांधी अपनी सीट नहीं बचा पाती, कांग्रेस की बुरी तरह से हार होती है। और आगे चल के आप देखते हैं कि इंदिरा गांधी देश भर से माफी मांगती हैं, अपनी गलती को स्वीकारती हैं, तब जाकर आप देखिए कांग्रेस का बैलेंस सुधरा है और वो एक तरह से आप कहिए रोड के नीचे पहुंच चुकी थी तो रोड पर आई है पार्टी। और इसी तरह आप 2014 में देखिए, क्योंकि अन्ना आंदोलन एक बहुत बड़ी भूमिका रही है सत्ता परिवर्तन में। और मैं ऐसा देखिए, जहां तक मेरा आकलन है कि अब जो भी रहे, अगर सत्ता परिवर्तन होता है तो उसमें एक सबसे बड़ा फैक्टर किसान आंदोलन रहेगा। और आप सभी जानते हैं कि एक लंबा समय हो चुका है, आप कितना भी नकारते रहिए, कुछ भी कहते रहिए, लेकिन देश भर सोचने पर एक समय के लिए मजबूर हो जाता है कि कोई खुशी से वहां नहीं बैठा हुआ है। और आप देखिए वो भी हमारे ही लोग हैं और ये भी हमारे ही लोग हैं, तो कोई बीच का रास्ता निकलना चाहिए और इसे खत्म होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि आप देख रहे हैं कि वो उसमें भी 700 से 800 किसान अभी तक शहीद हो चुके हैं और शायद उनकी कीमत हम आप नहीं समझ सकते हैं, वो परिवार ही समझ सकता है जिनके परिवार से मेंबर जिनने खोए हुए हैं। तो यही है हाल आपकी लखीमपुर खीरी में जो भी घटना घटी हुई है। और आप देखिए कि मंत्री जो भी इसमें देखिए, गरीब से गरीब हो या बड़ा से बड़ा हो ना, जांच होनी चाहिए और जो भी है गिरफ्तारी होनी चाहिए, क्योंकि 24 घंटे होने जा रहे हैं लगभग। आप देखेंगे अभी तक किसी की गिरफ्तारी नहीं होती है। और उत्तर प्रदेश सरकार आप जानते हैं कि सबसे बड़ी अपनी कामयाबी में गिनाती है कानून व्यवस्था। तो इससे क्या होता है कि कानून प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है। और कभी कभी सच बताऊं, मैं अपनी तरफ से बता रहा हूं, मुझे कभी कभी तो लगता है कि योगी आदित्यनाथ और मोदी से कोई बदला ले रहा है, क्योंकि इस तरह की सलाह अगर कोई देता है तो मुझे लगता है कि इन्हें डुबाने के लिए इनके दुश्मन ही इन्हें सलाह दे रहे हैं।
और मैं तो सोचता हूं कि इन्हें अपने जो भी सलाहकार हों उन्हें हटा देना चाहिए और 2014 से पहले जो भी इनके सलाहकार रहे हों उन्हें रख लेना चाहिए, क्योंकि आजकल इनके सलाहकार इन्हें या तो सही घटना की जानकारी नहीं दे रहे हैं और या तो कुछ मतलब समझ रहे हैं जो भी रही हो। और बस यही है हमारी तो कि परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करते हैं और इस परिवार को दुख की घड़ी में बाहर किसी भी तरह से निकले, क्योंकि हम शायद नहीं समझ सकते हम लोग इस घटना में इन परिवारों के प्रति, ठीक है।